तो 17,700 के नीचे तो नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पे 55 लाख पुट राइटिंग हुई है, तो यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ बाउंस बैक करेगा। अगर आपको option chain का डेटा देख के एक बार support and resistance level draw करना आ गया तो आप मार्केट से इतना प्रॉफिट बना सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। अभी तक जो आप ट्रेड ले रहे थे, हो सकता है आप इंडिया विक्स चेक करके, ग्लोबल मार्केट देख के या फिर न्यूज़ को फॉलो करके अपना ट्रेड ले रहे थे, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि आप option chain का डेटा देख के एक अच्छा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। जब आप मार्केट में एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के साथ काम करते हैं तो वहाँ पर आपके लॉस होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपका वहाँ पे एंट्री पॉइंट क्लियर आपको पता होता है, एग्जिट कब करना है वो भी आपको पता होता है, आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा, सारी चीज़ें आपके माइंड में क्लियर होती है। तो इससे आपका लॉस होने का चांसेस बहुत कम हो जाता है। तो हम जानते हैं कि किस तरह से हम अपना support and resistance level draw करते हैं option chain का डेटा देख के। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होता क्या है। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बताने की कोशिश करता हूँ। देखो, मैं दो लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, एक हो गया हमारा सपोर्ट का, ठीक है, और दूसरा हो गया हमारा रेजिस्टेंस का। ये हो गया हमारा सपोर्ट लेवल और ये हो गया हमारा रेजिस्टेंस लेवल। सपोर्ट लेवल पे आपके होते हैं हमेशा बायर्स, ठीक है, ये खरीदने वाले हो गए, और रेजिस्टेंस लेवल पे होते हैं आपके सेलर, यहाँ पे बेचने वाले हैं। अब जो आपका सपोर्ट लेवल होता है, यहाँ से मार्केट के नीचे जाने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाता है। और जो रेजिस्टेंस लेवल है आपका, वहाँ से मार्केट ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, वहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आता है। अब ऐसा क्यों होता है? आपने सुना होगा जब भी बायर्स किसी शेयर को ख़रीदते हैं तो उसकी अचानक से प्राइस बढ़ना चालू हो जाती है, और जब भी सेलर अचानक से बहुत सारे सेलर किसी शेयर को बेचते हैं तो उसकी प्राइस नीचे की तरफ आना चालू हो जाती है। तो इस तरीके से आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस समझ सकते हैं। सपोर्ट का मतलब होता है बायर्स यानी कि ख़रीदने वाले, और रेजिस्टेंस का मतलब होता है सेलर यानी कि बेचने वाले। आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप option chain का डेटा देख के किस तरह से अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं। तो ये मैं आपको मोबाइल के स्क्रीन पे ही बताऊंगा। मैं आपको nse India की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी बता सकता था, लेकिन वहाँ पे बिगिनर्स को समझ में नहीं आता, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जैसे O I, change O I, volume, I V, L T P, bid quantity, ask quantity, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो वहाँ पे बिगिनर्स कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसलिए मैं आपको थोड़ा सिंपल तरीके से मोबाइल के स्क्रीन पे ही बताऊंगा। अब आप देख सकते हैं मैंने निफ्टी की स्क्रिप्ट ऐड कर ली है। मैं निफ्टी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे option chain पे जाता हूँ। अब यहाँ पे हमारा option chain का डेटा खुल गया है। अब यहाँ पे हमें क्या देखना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइन फेब दो हज़ार तेईस का ये सेलेक्ट है, तो बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है, तो हमें यही सेलेक्ट रहने देना है क्योंकि हमें वीकली एक्सपायरी का ही चेक करना है, उसी में हमको अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस फाइंड करना है। तो ये सारी चीज़ें अभी जैसे हैं ऐसे रहने देते हैं। अब थोड़ा हम इसके ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं कि ओ आई का मतलब क्या होता है, एल टी पी का मतलब क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें हम जान लेते हैं। ओ आई का मतलब होता है ओपन इंटरेस्ट, एल टी पी का मतलब होता है लास्ट ट्रेड प्राइस जिस पे प्राइस चल रही है, स्ट्राइक प्राइस आपको पता ही होगा। तो ये कॉल साइड का हो गया O I L T P और ये पुट साइड का L T P O I हो गया, ठीक है। तो कॉल साइड में हमें अपना रेजिस्टेंस ढूंढना है और पुट साइड हमें अपना सपोर्ट ढूंढना है। ये क्लियर है। कॉल साइड हमें अपना रेजिस्टेंस ढूंढना है और पुट साइड हमें अपना सपोर्ट ढूंढना है। अब आपने ओ आई का मतलब ओपन इंटरेस्ट समझ लिया। ये ओपन इंटरेस्ट होता क्या है? ओपन इंटरेस्ट का मतलब होता है जैसे मार्केट में आपने फ्यूचर एंड ऑप्शन में कोई कॉन्ट्रैक्ट खरीदा, अब जो कॉन्ट्रैक्ट आपने खरीदा उसको किसी ने बेचा होगा तभी आपने खरीदा, तो किसी ने बेचा आपने खरीदा, तो यहाँ पे एक ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो गया। ऐसे मार्केट में बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स खरीदे और बेचे जाते हैं, तो इस तरह से ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होते रहते हैं। तो ओपन इंटरेस्ट एक ऐसा नंबर होता है जो आपको बताता है कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में कितने कॉन्ट्रैक्ट्स अभी ओपन है। तो ओपन इंटरेस्ट आप समझ में आ गया होगा आपको। अब हम जानते हैं कि अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस हमें कौन सी स्ट्राइक प्राइस पे ढूंढना है। तो हमें अपना सपोर्ट जो है वो पुट के साइड ढूंढना है, जैसे कि मैंने आपको बताया, और रेजिस्टेंस हमें कॉल के साइड पे ढूंढना है। तो स्ट्राइक प्राइस हमें ओटीएम की स्ट्राइक प्राइस में हमें अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस ढूंढना है कॉल में और पुट में। तो हमें आईटीएम से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ ओटीएम के ही स्ट्राइक प्राइस पे अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस ढूंढना है। तो पहले हम जान लेते हैं ओटीएम, एटीएम और आईटीएम होता क्या है, तो आपको समझने में आसानी होगी। तो जैसे अभी निफ्टी सत्रह हज़ार नौ सौ पे चल रही है, तो कॉल का और पुट का एट द मनी सेम हो गया, एटीएम आपका सत्रह हज़ार नौ सौ हो गया। अब कॉल का हम ओटीएम चेक करते हैं, सत्रह हज़ार नौ सौ पचास, अट्ठारह हज़ार, अट्ठारह हज़ार पचास, अट्ठारह हज़ार एक सौ, तो ये कॉल साइड का आउट ऑफ द मनी हो गया। और ये कॉल साइड का अगर इन द मनी चेक करें तो सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार सात सौ पचास, तो ये कॉल साइड का इन द मनी हो गया, यानी कि आईटीएम। तो आईटीएम से हमें फ़िलहाल कोई मतलब नहीं है अभी के लिए। अगर हम पुट साइड का चेक करें तो पुट का एट द मनी तो सेम ही होगा, सत्रह हज़ार नौ सौ पचास, अट्ठारह हज़ार, अट्ठारह हज़ार पचास, ये हो गया आईटीएम यानी कि in the money put side का। और पुट साइड का आप यहाँ पे ओटीएम अगर चेक करें तो सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार सात सौ पचास, तो ये पुट साइड का ओटीएम हो गया। तो हमें ओटीएम में ही अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस चेक करना है। फ़िलहाल हमें आईटीएम से अभी के लिए कोई मतलब नहीं है, तो हम अपना ओटीएम में ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे और हमें रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए कॉल का ओपन इंटरेस्ट चेक करना होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह हज़ार नौ सौ पचास की स्ट्राइक प्राइस पे नौ लाख की कॉल राइटिंग हुई है। अगर वहीं हम अट्ठारह हज़ार की बात करें तो यहाँ पे उनसठ लाख की कॉल राइटिंग हुई है। तो यहाँ पे हमें एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल दिख रहा है। और अगर अट्ठारह हज़ार पचास की स्ट्राइक प्राइस चेक करें तो यहाँ पे सत्रह लाख का कॉल राइटिंग हुई है और अट्ठारह हज़ार एक सौ पे फिर से तिरालीस लाख की कॉल राइटिंग हुई है। तो ये दोनों अट्ठारह हज़ार एक सौ और अट्ठारह हज़ार एक स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस लेवल का काम कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो उनसठ लाख यहाँ पे सेलर बैठे हैं, तो सेलर का यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा लगा होता है, तो यहाँ से मार्केट ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम है, यहाँ से मार्केट नीचे ही आएगा। तो यहाँ पे आपका अगर हम रेजिस्टेंस नंबर वन देखें तो अट्ठारह हज़ार हो सकता है और रेजिस्टेंस नंबर टू की बात करें तो अट्ठारह हज़ार एक सौ हो सकता है। अगर अट्ठारह हज़ार आपका ब्रेक भी होता है तो अट्ठारह हज़ार एक सौ के ऊपर जाने के मार्केट के बहुत कम चांसेस हैं। तो आप ये अपना इस तरीके से आर वन आपका हो जाएगा अट्ठारह हज़ार और are to हो जाएगा आपका अट्ठारह हज़ार एक सौ। तो इस तरह से आप अपना रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं। तो अब हमें अपना सपोर्ट लेवल फाइंड करना है और सपोर्ट लेवल फाइंड करने के लिए हमें पुट का ओपन इंटरेस्ट चेक करना है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, यहाँ पे छः लाख पुट राइटिंग हुई है, सत्रह हज़ार आठ सौ पे तेईस लाख की पुट राइटिंग हुई है, सत्रह हज़ार सात सौ पचास पे नौ लाख की पुट राइटिंग हुई है और सत्रह हज़ार सात सौ पे यहाँ पे पचपन लाख की पुट राइटिंग हुई है। तो मुझे यहाँ पे सत्रह हज़ार आठ सौ और सत्रह हज़ार सात सौ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। तो यहाँ सत्रह हज़ार आठ सौ आपका हो जाएगा एक सपोर्ट वन और सपोर्ट टू हो जाएगा आपका सत्रह हज़ार सात सौ। अगर सत्रह हज़ार आठ सौ को मार्केट ब्रेक भी करता है, यहाँ से मार्केट नीचे जाने की कोशिश भी करता है, तो सत्रह हज़ार सात सौ के नीचे तो नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पे पचपन लाख पुट राइटिंग हुई है। तो यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ बाउंस बैक करेगा। तो इस तरह से आप अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं। जब आप मार्केट में सपोर्ट और रेजिस्टेंस के साथ काम करते हैं तो यहाँ पे एक अच्छा ट्रेड आपको मिलता है। उस ट्रेड से आप एक हैंडसम प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि जब आप option chain का डेटा देखते हैं तो यहाँ पे आपको पता चल जाता है कि मार्केट अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है, साइडवेज है। तो इस तरीके से आप एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो मार्केट से। और ये सारी चीज़ें जो मैंने option chain का डेटा आपको देखना बताया, सारी चीज़ें जो भी बताई मैंने, ये Angel One की ऐप में मैंने दिखाया। तो अगर आप अपना डीमैट अकाउंट Angel One में खोलना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाके अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं।